बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस वीडियो के अंदर हम स्पेशल pathology की Ospe को डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, लेकिन उस वीडियो से मैं सेटिस्फैक्ट्री नहीं था, लेकिन इस वीडियो से मैं सेटिस्फैक्ट्री होगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ब्लड वेसल वाला टॉपिक है, तो यहाँ से पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो, फिर इसी के हिसाब से डिस्कस करेंगे। तो एथेरोस्क्लेरोसिस उसके रिस्क फैक्टर है, पेशेंट को क्या एडवाइस करो कि स्मोकिंग ना करे, एक्सरसाइज करे, ब्लड प्रेशर को मेंटेन करे, स्ट्रेस ना ले, हेल्थी लाइफस्टाइल को अटेन करे। मोनकीबर्ग मीडियल कैल्सिफिकेशन या मीडियल स्क्लेरोसिस है जो कि आर्टेरियोस्क्लेरोसिस के अंदर आता है, पोली आर्थराइटिस नोडोसा का, और इसके अलावा सिस्टिक मीडियल डीजनरेशन जो कि मार्फन सिंड्रोम एओर्टिक डाइसेक्शन के अंदर डाइसेक्टिंग एओर्टिक एन्यूरिज्म में देखने को मिलती होती है। तो ये तीन से चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तैयार करते हैं। ओके, तो इससे पहले आपको बता दूं, टॉपिक को डिस्कस करने से पहले आप कुछ इंपॉर्टेंट इमेजेस देख लो ब्लड वेसल वाले चैप्टर में। तो ये आपकी ये जो इमेज है ना, this is the famous diagram of our hyaline arteriolosclerosis, और ये जो आपको ऑनियन स्किन अपीयरेंस देखने को मिल रही है, तो ये हाइपरप्लास्टिक आर्टेरियोलोस्क्लेरोसिस है। Okay, what is this diagram? तो ये एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक ही है, जिसके रिस्क फैक्टर यहाँ पे लिखे हुए हैं कि जो, जो आपके दो रिस्क फैक्टर होती है, मॉडिफाइबल और नॉन मॉडिफाइबल, इनको भी डिस्कस करते हैं। पहले डायग्राम आपको दिखा दूँ। नेक्स्ट डायग्राम आपकी होगी, this are the diagram of the fatty streak, और फैटी स्ट्रीक में आपको स्मूथ मसल लेडेन मैक्रोफेजेस देखने को मिलते हैं। What is this? या एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक के लिए इतनी अच्छी डायग्राम नहीं है, ये डायग्राम अच्छी जिसके अंदर आपको ल्यूमेन नजर आ रहा है, फाइब्रस कैप और सेंट्रल वाला कोर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक की डायग्राम है, और यहाँ पे आपको सुपर इंपोज थ्रोम्बस देखने को मिलेगा, क्लियर। और what is this diagram? This is the diagram of cystic medial degeneration, जिसके अंदर आड़ी तिरछी लाइनें लगी पड़ी है। Okay, what is this diagram? तो ये डायसेक्टिंग एओर्टिक एन्यूरिज्म किया जिसके अंदर ब्लड नजर आ रहा होगा, रप्चर हो चुका है। Okay, what is this diagram? तो ये डायग्राम एओर्टिक डाइसेक्शन की है, ठीक है। ये क्रॉस है और ये आपका माइक्रोस्कोपिक है। माइक्रोस्कोपिक के अंदर आप देखोगे ना तो माइक्रोस्कोपिक के अंदर आपको लाइक नजर आएगा कि इंट्राम्यूरल हीमाटोमा बन गया है, यानी मसल्स लेयर के अंदर ब्लड चला गया है। और इसके तीन टाइप्स नजर आ रही है, type one, type two, type three है। टाइप वन टू को ए बोलते हैं, टाइप थ्री को बी बोलते हैं, ठीक हो गया। Type one A one A one है तो उसमें आपको असेंडिंग डिसेंडिंग दोनों की इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलती है। डी बेकी टाइप टू ए वाली में, इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ असेंडिंग इन्वॉल्वमेंट उसमें सिर्फ डिसेंडिंग की होती है, ठीक है। तो what is this diagram? तो इस तरह की जो डायग्राम होती है, this diagram is the giant cell या टेम्पोरल आर्टीराइटिस होता है, टेम्पोरल आर्टीराइटिस, और ये इंटरनल इलास्टिक लैमिना की फ्रेगमेंटेशन। और what is this? तो ये आपको क्या नजर आ रहा है, ये आपको giant cell, multi nucleated giant cell नजर आ रही है। What is this diagram? तो ये डायग्राम आपकी आ जाती है लाइक ये आपके अथीरोस्क्लेरोसिस, सॉरी अथीरोस्क्लेरोसिस कह रहा हूँ, ये आपका टाकायासु आर्थराइटिस रिलेटेड है, ठीक है। तो ये आपका ब्लड वेसल की नैरोइंग है, ओस्टियम नैरो हो चुका है, और यहाँ पे आपको वन सेकेंड क्या नजर आ रही है, आपको like mononuclear infiltrate giant cell आपको नजर आ रही है। What is this diagram? तो ये पॉली आर्थराइटिस नोडोसा की है। इसके अंदर जहाँ पे एरो बना हुआ ना एरो, तो एरो क्या इंडिकेट कर रहा है, ओके ये आपका नॉर्मल पार्ट है, लेकिन ये आपका एबनॉर्मल पार्ट है। उसके अंदर आपको फिब्रिनॉइड नेक्रोसिस देखने को मिलेगा, ठीक है, वेसल वाल के अंदर न्यूट्रोफिलिक इन्फिल्ट्रेशन और थ्रोम्बस ओक्लूजन है। ओके, तो ये नोट कर लेना। What is this diagram? तो ये जो डायग्राम है ना, ये आपका लाइक ये ग्रानुलोमेटोसिस विद पॉलीएंजाइटिस की है। What is this diagram? तो ये थ्रोम्बोएंजाइटिस ओब्लिटरेंस या बर्जर डिजीज की है। ओके, और ये जो डायग्राम है this is the famous diagram of Raynaud phenomena. Raynaud phenomena की डायग्राम है। What is this diagram? तो ये डायग्राम हेमेंजियोमा की है, ये कैपिलरी है, कैवर्नस, और ये आपका पायोजेनिक आ जाएगा जिसको प्रेगनेंसी ट्यूमर भी कहते हैं। और लास्ट में आपने इंपॉर्टेंट डायग्राम को देखना जो कि आपका कैपोसी सार्कोमा से रिलेटेड है। लाइक इसमें आपने आपको पैच प्लाक नजर आ रहा है और यहाँ पे आपको नोडुलर लीजन जिसके अंदर आपको प्लम्प प्रोलिफरेटिंग स्पिंडल सेल नजर आ जाएगी। क्लियर? तो मैंने आपको कुछ डायग्राम एक्सप्लेन कर दिया। अब हम टॉपिक पर चलते हैं। सबसे पहले कह रहा है कि एथेरोस्क्लेरोसिस के रिस्क फैक्टर है, ठीक है। तो एथेरोस्क्लेरोसिस के रिस्क फैक्टर को देख लेते होते हैं। तो एथेरोस्क्लेरोसिस के रिस्क फैक्टर को आपने दो में डिवाइड करना होता है। ओके, एक आपका मॉडिफाइबल और नॉन मॉडिफाइबल है। जो आपका मॉडिफाइबल होता है उसमें आपने hyperlipidemia, hypertension, okay, cigarette smoking, diabetes और इन्फ्लेमेशन आ जाती है। नॉन मॉडिफाइबल या कॉन्स्टिट्यूशनल के अंदर एज, लाइक एज बढ़ जाएगी तो उसके साथ हो जाएगा एथेरोस्क्लेरोसिस, जेंडर, फैमिली हिस्ट्री और जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी, ये आपने नोट कर लेना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन निकलेगा इसी टॉपिक से रिलेटेड कि एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक के तीन कंपोनेंट होते हैं और तीन कंपोनेंट कौन कौन से एरियाज होती है। तो आपने ये देखना है कि एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक के अंदर वैसे चार मेजर कंपोनेंट होते हैं, थ्री थ्री इसके एरियाज होते हैं, ठीक है। नंबर वन इसका सुपरफिशियल फाइब्रस कैप होता है जिसके अंदर smooth muscle cell, laden macrophages, collagen होता है। उसके बाद शोल्डर है, शोल्डर में सेलुलर एरिया होगा और फाइब्रस कैप के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, like lipid, cholesterol, cholesterol ester cell, debris और फोम सेल्स आपको देखने को मिलते हैं। अब आपने इसके कंपोनेंट्स को चार में डिवाइड करते हैं, सेल्स, ईसीएम, लिपिड्स और कैल्सिफिकेशन। जो सेल्स है इसमें स्मूथ मसल सेल, मैक्रोफेजेस और टी लिम्फोसाइट है। ईसीएम है collagen, elastic fibre, proteoglycan, lipids, intracellular, extracellular lipid और लास्ट में आपको कैल्सिफिकेशन देखने को मिलती होती है। क्लियर? तो ये आपने कंपोनेंट्स को देख लेना, उसके तीन स्ट्रक्चरल एरियाज को भी देख लेना। ऐसे ये डायग्राम ज़रा अच्छी है जिसके अंदर आपको नेक्रोटिक सेंटर देखने को मिल जाएगा और फाइब्रस कैप देखने को मिल जाएगा। ओके, तो ऑलमोस्ट ये हमारा टॉपिक कवर हो गया है। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन कि आपने क्या एडवाइस करनी है एथेरोस्क्लेरोटिक पेशेंट को कि आपने स्मोकिंग नहीं करनी क्योंकि स्मोकिंग आर्टरीज को डैमेज कर देती है, एक्सरसाइज करनी है, हेल्दी वेट को मेंटेन करना है, हेल्दी फूड लेनी है, स्ट्रेस को मैनेज करना है। इन शॉर्ट जो आपके मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर है जिसमें hypertension, cigarette smoking, diabetes, inflammation, hyperlipidemia, इनको आपने कंट्रोल करना होता है। क्लियर? तो ऑलमोस्ट हमारा कवर हो गया। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन भी आ सकता होता है लाइक आपका कि अच्छा फैटी स्ट्रीक तो आपको पता है कि फोमी मैक्रोफेजेस होती है, दो टाइप के लिए आपको एथेरोस्क्लेरोसिस में देखने को मिलती है, फैटी स्ट्रीक और एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक। और उसके बाद इसकी प्लाक की कॉम्प्लिकेशन या कॉन्सिक्वेंसेस के अंदर आपने निमोनिक है हार, एच से haemorrhage into the plaque, A से atheroembolism, aneurysm formation, rupture, ulceration, erosion आपको देखने को मिल सकती है। तो ऑलमोस्ट एथेरोस्क्लेरोसिस वाला टॉपिक हो गया है। इसके बाद हम देख लेते हैं, अच्छा पीछे की तरफ चलते हैं, आर्टरियोस्क्लेरोसिस। आर्टरियोस्क्लेरोसिस को सिंपल हम hardening of artery, artery, arterial wall thickening और लॉस ऑफ इलास्टिसिटी कहते हैं। इसके चार पैटर्न होते हैं, arteriolosclerosis, Monckeberg medial sclerosis, fibromuscular intimal hyperplasia और लास्ट में अथेरोस्क्लेरोसिस। तो इसके अंदर मॉन्कीबर्ग मीडियल स्क्लेरोसिस, अब I don't know कि क्या चीज़ आई हुई थी मॉन्कीबर्ग की, क्योंकि यहाँ पे तो डायग्राम भी शायद विजिबल नहीं है या डायग्राम भी नहीं है, लेकिन मॉन्कीबर्ग मीडियल स्क्लेरोसिस के अंदर कैल्सिफिकेशन होती है medial wall of muscular artery की, खासतौर पर इंटरनल इलास्टिक मेम्ब्रेन से स्टार्ट होती है, पचास साल से ऊपर आपको देखने को मिलती है। और ये कैल्सिफिकेशन क्या होती है, क्लिनिकली सिग्निफिकेंट नहीं होती, तो उसको मॉन्कीबर्ग मीडियल कैल्सिफिक स्क्लेरोसिस कहती है। डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन होगी मीडिया ऑफ मस्कुलर आर्टरी की, पचास साल से ऊपर होगा, रिंग लाइक कैल्सिफिकेशन होती है the media muscular artery. Okay, ठीक हो गया।
अभी मीडिया को इन्वॉल्व करता है that is why no obstruction of arterial lumen है रेडियल अल्नर आर्टरी को इन्वॉल्व करेगा और क्लिनिकली इनसिग्निफिकेंट होता है, बस इसके बारे में ये बात नोट कर लेना। इसके बाद आपको हाइलिन और हाइपरप्लास्टिक वाला ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका उसको मजीद एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा है ओके तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा सिस्टिक मीडियल डिजनरेशन जो कि पास्ट में आ चुका है सिस्टिक मीडियल डिजनरेशन सबसे पहले इस डायग्राम को मेमोराइज करने की कोशिश करो, इस डायग्राम में आपको नजर क्या आ रहा है। इस डायग्राम के अंदर अगर आप देखोगे ना, ये आपका लाइक जो बीटा वाली डायग्राम है ना ओके तो जो बीटा वाली डायग्राम है नॉर्मल है और ये आपका एबनॉर्मल है और यहाँ पे आपको स्टार शेप भी बनाए हुए हैं। तो इन शॉर्ट कि आपको दो चीज़ें नजर आएगी। नंबर वन इन जो आपका इलास्टिन फाइबर्स है इलास्टिन फ्रेगमेंटेशन देखने को मिलता है। Number two formation of cystic area cystic spaces जिसके अंदर क्या होता है प्रोटियोग्लाइकन भरा हुआ होता है लेकिन इलास्टिन नहीं होता। तो नंबर वन इलास्टिक की फ्रेगमेंटेशन और नंबर टू सिस्टिक स्पेसेस जिसके अंदर क्या भरा हुआ होगा प्रोटियोग्लाइकन भरा हुआ होगा, लेकिन इसके अंदर आपको इलास्टिन नहीं देखने को मिलेगा। तो ये दो बातें आपने नोट कर लेनी है। अब इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन आ सकता है कि सिस्टिक मीडियल डीजनरेशन किस डिजीज के अंदर होती है। तो जो सिस्टिक मीडियल डिजनरेशन है ये आपको देखने को मिलती है डायसेक्टिंग एओर्टिक एन्यूरिज्म के अंदर। खासतौर पर कौन कौन से डिजीज होती है जिसके अंदर देखने को मिलती है, लाइक सिस्टमिक हाइपरटेंशन है, उसकी वजह से आपको देखने को मिल सकता है। सिस्टमिक हाइपरटेंशन को नोट कर लेना। इसके बाद नेक्स्ट टर्शरी सिफिलिस है जो कि ओब्लिटरेटिव एंडार्टराइटिस कराता है ऑफ थोरेसिक एओर्टा और इसके अलावा मार्फन सिंड्रोम है। तो मोटे मोटे एग्जांपल वगैरह देख लेना कि cystic degeneration, Marfan syndrome, hypertension है। ओके, तो ऑलमोस्ट हमारा टॉपिक कवर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट एक और हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो हो गया सिस्टिक मीडियल डिजनरेशन भी हो गया। लास्ट हमारा पॉलीआर्टराइटिस नोडोसा। तो पॉलीआर्टराइटिस नोडोसा इसके डायग्राम को पहले समझ लेते हैं। तो ये पैन के डायग्राम है पॉलीआर्टराइटिस नोडोसा के, इसके अंदर दो चीज़ें नोट करनी है। नंबर वन सेगमेंटल फिब्रिनॉइड नेक्रोसिस होती है। नंबर टू आपने नोट करना है कि यहाँ पे आपको सुपर इंपोज थ्रोम्बस देखने को मिलेगा जो कि ऑक्लूड कर देगा ल्यूमेन ऑफ this artery. तो ये आपका कौन सा डिजीज होता है, ये आपका मीडियम आर्टरीज को इन्वॉल्व करने वाला होता है, मीडियम आर्टरीज और मीडियम साइज वेसल को इन्वॉल्व करने वाला होता है, ठीक है। तो ये आपका पॉलीआर्टराइटिस नोडोसा आ जाएगा। जो पॉलीआर्टराइटिस नोडोसा होता है ना, ये नेक्रोटाइजिंग वास्कुलाइटिस होता है, मीडियम साइज वेसल को अफेक्ट करता होता है। ओके, ये आपका पल्मोनरी आर्टरी को स्पेयर कर देता है। अब इसके क्लिनिकल, पहले हम इसकी मॉर्फोलॉजी की बात करते हैं। तो मॉर्फोलॉजी में सेगमेंटल नेक्रोटाइजिंग आर्टेरियोलाइटिस होता है, क्लियर। इसमें एक्यूट लीजन के अंदर आपको fibrinoid necrosis with transmural inflammation देखने को मिलेगा। जो इसकी हील्ड लीजन है वहाँ पे आपको फाइब्रोसिस और डिस्ट्रक्शन देखने को मिलेगी, ठीक है। तो एक्यूट फेज में आपको ट्रांसम्यूरल इन्फ्लेमेशन देखने को मिलेगी, फिब्रिनॉइड नेक्रोसिस और ल्यूमिनल थ्रोम्बोसिस। ओल्डर लीजन के अंदर आपको fibrous thickening, heal granulation tissue वगैरह आपको देखने को मिल सकता होता है, क्लियर। तो इसमें दो बस एक दो मोटी मोटी बातें कि नेक्रोटाइजिंग फिब्रिनॉइड नेक्रोसिस, सेगमेंटल और सुपर इंपोज थ्रोम्बस आपको देखने को मिलेगा और इन्फ्लेमेटरी इन्फिल्ट्रेट ये भी नोट कर लेना, क्लियर। तो ये ऑलमोस्ट हमारा कवर हो जाएगा। बाकी लैब फाइंडिंग के अंदर यहाँ पे नोट करना कि hepatitis surface antigen H B S E G आपको थर्टी परसेंट केसेस के अंदर देखने को मिलता होता है। अनका के साथ एसोसिएटेड नहीं होता। इसको डायग्नोस करने के लिए एंजियोग्राफी करना जिसके अंदर आपको बीडिंग अपीयरेंस देखने को मिलती है, बायोप्सी एक्यूरेट टेस्ट होगा और उसको ठीक करने के लिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड आपने देना होता है। और इसमें रैपिडली एक्सेलरेटिंग हाइपरटेंशन हो सकती है, एब्डोमिनल पेन, ब्लड स्टूल हो सकता है, डिफ्यूज मायल्जिया, पेरिफेरल न्यूराइटिस हो सकता है जो कि मोटर नर्व्स को अफेक्ट करता होता है। तो ऑलमोस्ट हमने ब्लड वेसल की चीज़ों को देख लिया। उसके बाद हम नेक्स्ट आगे चलते हैं।
नेक्स्ट हार्ट वाला चैप्टर है। अब हार्ट वाले सेक्शन के अंदर क्या क्या सवाल आपसे पूछा जा सकता होता है? तो हार्ट में सबसे पहला इंपॉर्टेंट एम आई वाला टॉपिक है, दूसरा रूमेटिक फीवर, इन्फेक्टिव एंडोकार्डिटिस, तीसरा आपका हाइपरट्रॉफी वगैरह आपको देखने को मिल सकती है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी है। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं एम आई वाले टॉपिक को, ठीक हो गया। तो एम आई वाले टॉपिक पे मैंने पहले भी वीडियो बनाई है, तो आप उस वीडियो को भी देख लेना, लेकिन अगर नहीं देखी तो फिर चलो उसको देख लो। अच्छा, यहाँ पे पहले देख लो कि इस्कीमिक हार्ट डिजीज होते हैं कि इस्कीमिक हार्ट डिजीज एक ग्रुप ऑफ डिजीज होती है जो कि मायोकार्डियल इस्कीमिया की वजह से होती है, और मायोकार्डियल इस्कीमिया इम्बैलेंस की वजह से होता है between the myocardial supply perfusion and the cardiac demand for oxygenated blood, ठीक है। तो आपने जो इस्कीमिक हार्ट डिजीज है उसको आपने चार में डिवाइड कर देना होता है, myocardial infarction, angina pectoris, chronic IHD with heart failure, उसके अलावा सडन कार्डियक डेथ हो जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट आपका मायोकार्डियल इंफार्क्शन है। मायोकार्डियल इंफार्क्शन के अंदर ओके, तो मायोकार्डियल इंफार्क्शन के अंदर आपने क्या क्या चीज़ें नोट करनी है कि नंबर वन इसका मेन कॉज क्या होता है, तो आपका कोरोनरी आर्टरी एथेरोस्क्लेरोसिस होता है। तो और इससे क्या क्वेश्चन बनेंगे, लाइक इससे आपसे पूछा जाएगा इसके रिस्क फैक्टर क्या होते हैं एमआई के। तो जो एमआई के रिस्क फैक्टर होते हैं बिल्कुल एथेरोस्क्लेरोसिस वाले, लाइक एजिंग है, मेल जेंडर है, hypertension, smoking, diabetes, hyperlipidemia, obesity या कोई पेरिफेरल आर्टीरियल डिजीज है, उसकी वजह से भी एमआई हो सकता होता है। सबसे इंपॉर्टेंट फैमिली हिस्ट्री है। फैमिली हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट डिग्री रिलेटिव है, ओके, फीमेल की एज 65 से ज़्यादा होनी चाहिए, मेल की एज 55 से ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, ये बात नोट कर लेना। इसके बाद अगला सवाल क्या बनेगा, अगला सवाल ये बनेगा कि एमआई कितने टाइप्स का होता है। दो टाइप का एमआई होता है, ट्रांसम्यूरल और सब एंडोकार्डियल है। जो ट्रांसम्यूरल होता है ज़्यादा कॉमन होता है, ट्रांसम्यूरल होल थिकनेस को इन्वॉल्व करता है, sub endocardial inner one third of myocardium को इन्वॉल्व करता होता है, ठीक है। ओके, जो ट्रांसम्यूरल है इसमें आपको एसटी सेगमेंट एलिवेशन देखने को मिलती है, सब एंडोकार्डियल में एसटी सेगमेंट डिप्रेशन देखने को मिलती है, क्यू वेव्स आपको ट्रांसम्यूरल में देखने को मिलेगी। ओके, जो आपका लाइक सब एंडोकार्डियल है इसमें क्यू वेव एब्सेंट होती है, बस ये नोट कर लेना। बाकी पैथोजेनेसिस है, पैथोजेनेसिस के अंदर आपने क्या नोट करना है कि सडन डिसरप्शन होती है एथेरोमेटस प्लाक की, ठीक है, जिसकी वजह से प्लेटलेट क्लॉट बनता है, फिब्रिन क्लॉट बनेगा, वो आगे आ, क्या करा देगा, आगे इस्कीमिया वगैरह करवा देता है, लेकिन इतने खास बात नहीं है, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो उससे पूछी जाती है आपसे, वो आपसे ये पूछा जाएगा कि इसकी मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड पॉइंट्स है। मॉर्फोलॉजी में आपने एक और बात नोट करनी है कि पहले ये नोट करना है कि कौन सी आर्टरी किस एरिया को सप्लाई करती है। लाइक लाइक जो लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी होती है, कोरोनरी आर्टरी होती है, ये anterior wall of left ventricle को सप्लाई करती है। Number two, anterior two third of the interventricular septum last में एपेक्स को सप्लाई करती है। जो राइट कोरोनरी आर्टरी होती है ये आपके लेफ्ट वेंट्रिकल के पोस्टीरियर वाल को सप्लाई करती है, posterior one third of interventricular septum और फिर राइट वेंट्रिकल को, जबकि लेफ्ट वाली होती है लैटरल वाल को सप्लाई करती होती है। क्लियर, बस ये नोट कर लेना। और इसके बाद इसकी मॉर्फोलॉजी की तरफ आ जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट आपका एक से लेकर तीन दिन है, जिसके अंदर आपको mottling with yellow tint infarction आपको देखने को मिलता है। Mottling with yellow tint infarct centre, ये एक से लेकर तीन दिन, और एक से लेकर तीन दिन के अंदर आपको न्यूट्रोफिलिक इन्फिल्ट्रेशन देखने को मिलती है, कोagulative नेक्रोसिस और loss of nuclei and the striation देखने को मिलती है। और एक और बात देख लेना कि एक से लेकर एक दिन तक ना आपका मॉटलिंग देखने को मिलेगा, लेकिन एक से लेकर तीन दिन में mottling with yellow tint infarction, ठीक है, इन्फार्क्ट सेंटर, ओके। जबकि आपका तीन से लेकर सात दिन में आपका hyperemic border central yellow tain है, फिर सी आर आ जाएगा, सी आर में सेंट्रल और आर से रेड टेन मार्जिन, और फिर आपका रेड ग्रे डिप्रेस्ड एरिया, लास्ट में आपका ग्रैनुलेशन टिश्यू बन जाएगा। एक और बात नोट करने की, अगर इन्फार्क्ट अगर आपका बारह घंटों से पहले का है, एम आई अगर बारह घंटों से पहले का है, तो इसमें आपने क्या करना होता है, इसमें आपने ट्राईफिनाइल टेट्राजोलियम क्लोराइड आपने यूज़ करना होता है, जो कि ब्रिक कलर टिश्यू वगैरह को करता होता है, यानी ब्रिक कलर अपीयरेंस बना देगा। बस ये बात नोट कर लेना। इसके बाद आपसे कॉम्प्लिकेशन वगैरह पूछी जा सकती है एम आई के, तो एम आई की जो कॉम्प्लिकेशन उसका निमोनिक होता है आई we camp है, आई से इन्फार्क्ट की एक्सपेंशन हो सकती है, वी से आपका वेंट्रिकुलर एन्यूरिज्म है, कॉन्ट्रैक्टाइल डिसफंक्शन है, एन्यूरिज्म हो सकता है, एरिथमिया हो सकता है, क्लियर, मायोकार्डियल रप्चर हो सकता है, ओके, तो पेपिलरी मसल डिसफंक्शन हो सकता है, तो ये मोटी मोटी आपको देख लेना, ड्रेसलर सिंड्रोम हो सकता है, पेरिकार्डाइटिस हो सकता है, प्रोग्रेसिव हार्ट फेलियर है, वेंट्रिकुलर एन्यूरिज्म है, तो ये आपने एक दो बातें नोट कर लेनी है, क्लियर। इसके बाद इससे एंजाइम्स का आपसे लेवल पूछा जाएगा। अच्छा, डायग्नोस करने के लिए आपने क्या देखना होता है, डायग्नोस को करने के लिए आपने लाइक क्लिनिकल सिम्टम, जिसके अंदर क्या होता है कि क्रशिंग पेन तीस मिनट से ज़्यादा का होता है, क्रशिंग स्टैबिंग पेन होता है, रैपिड वीक पल्स होती है, स्वेटिंग होती है, नोजिया वॉमिटिंग है, ओके। ये क्यों होती है? Because of posterior inferior ventricle involvement with secondary vagal stimulation. इसके बाद आपने क्या देखना होता है, आपने आ, आपने एंजाइम्स के लेवल को देखना होता है। एमआई को देखने के लिए आपने ट्रोपोनिन को देखना होता है, जो कि थ्रेशोल्ड से ऊपर आपको देखने को मिलेगा, क्लियर। इसके अलावा सी के एम बी को देखना, जो कार्डियक ट्रोपोनिन होते हैं ना, क्लियर, वो आपके तकरीबन दो से लेकर चार घंटों में आपके बढ़ना शुरू हो जाते हैं, जबकि सी के एम बी चार से लेकर छः घंटों में आएगा, पीक करेगी चौबीस से लेकर अड़तालीस घंटों में, ओके। और ठीक है, तो ये आपने मोटे मोटे इनकी एग्जाम्पल्स वगैरह को देख लेना, क्लियर। अगर आपको यहाँ से तैयार नहीं हो रहा तो आप ये टेबल से भी देख सकते हो, C K M B, troponin I, troponin T, troponin आपकी गोल्ड स्टैंडर्ड होती है, और एल डी एच आएगा मायोग्लोबिन, एल डी एच सबसे लास्ट में आता है, सी के एम बी चार से लेकर छह घंटे में आएगा, वैसे फास्टेस्ट यहाँ पे लिखा, लेकिन चार से लेकर छह घंटे में, या दो से लेकर चार घंटे में, जबकि आपका मायोग्लोबिन दो घंटे में आता है। पीक इसकी सी के एम बी की चौबीस पे होती है, ट्रोपोनिन आई की चौबीस लेकर अड़तालीस में होती है, ये आपका सी के एम बी बहत्तर घंटे में वापस आ जाएगा, जबकि सात से लेकर दस दिन में ट्रोपोनिन आई होती है, और जबकि मायोग्लोबिन वाला होता है चौबीस घंटों के अंदर अंदर आ जाता है, जबकि एल डी एच वाला ना ये आठ से लेकर चौदह दिन यानी दो हफ्तों के बाद भी एलिवेटेड होता है और बिल्कुल इससे नीचे नहीं आता होता, क्लियर। ये बस ये बात नोट कर लेना। बाकी कॉम्प्लिकेशन ऑफ एम आई मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ओके, ठीक है। The most common cause of death post M I before reaching hospital, तो वो एरिथमिया आपको देखने को मिलता होता है, ठीक है। वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन का आपने नोट कर लेना है। बाकी ईसीजी चेंजेस, इसमें Q wave, S T segment elevation और टी वेव इन्वर्जन होती है, ओके। एस टी सेगमेंट एलिवेशन आपको देखने को मिलता है, इन्वर्टेड क्यू वेव, अब सॉरी इन्वर्टेड टी वेव है, area of ischaemia at the periphery of infarction, जबकि इंजर्ड जो सेल होगी उसकी वजह से एलिवेटेड एस टी सेगमेंट और न्यू क्यू वेव होती है, ये एरिया ऑफ कोagulative नेक्रोसिस है, ठीक हो गया। बाकी बस new Q wave, elevated S T segment, inverted T wave, तो ये तीन इंपॉर्टेंट चेंजेस आपको ईसीजी में देखने को मिलती होती है, क्लियर। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमने ये टॉपिक देख लिया है। अच्छा, यहाँ पे हार्ट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इमेजेस है, उनको भी देख लेते हैं।
क्लियर। तो सबसे पहली इमेज आपकी एमआई से रिलेटेड है। तो एमआई से रिलेटेड तो ये जो डायग्राम है ये एक्यूट एमआई की है, एक्यूट मायोकार्डियल इंफार्क्शन के, जिसके जो कि इसमें आपको ट्राईफिनाइल टेट्राजोलियम क्लोराइड यूज़ किया हुआ है, ठीक है। जहाँ पे एरो है यहाँ पे कोagulative नेक्रोसिस वाला बना हुआ है, यानी यहाँ पे एलडीएच लीके या स्टेनिंग डिफेक्ट देखने को मिलेगा due to leakiness of lactate dehydrogenase enzyme है। ओके, अब ये जो डायग्राम्स है क्लासिकल डायग्राम्स आपकी एमआई की है, ये आपका एक से लेकर ये एक दिन का इन्फार्क्शन है, ये आपका एक से लेकर तीन दिन का इन्फार्क्शन है, ये आपका सात से लेकर दस दिन का है। ओके, और ये वाला आपका ग्रेनुलेशन टिश्यू बन गया और यहाँ पे तकरीबन हीलिंग कंप्लीट हो चुकी है। Clear. What is this diagram? तो इस डायग्राम के अंदर देखोगे तो ये आपका रीपरफ्यूजन इंजरी की वजह से कॉन्सिक्वेंसेज, और यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा इस स्पेसिमेन, ये आपका माइक्रोस्कोपिक है, तो इसके अंदर आपको लाइक स्ट्रेप्टोकाइनेस को ट्रीट करने की वजह से कॉन्ट्रैक्शन बैंड नेक्रोसिस देखने को मिलता होता है। क्लियर। अब ये कॉम्प्लिकेशन है, लाइक यहाँ पे आपका कौन सा मसल रप्चर हो गया, मायोकार्डियल रप्चर हो गया, मसल रप्चर हो गया। What is this rupture? तो ये आपका वेंट्रिकुलर सेप्टम रप्चर हो चुका है, यहाँ पे आपका पेपिलरी मसल जो कि नेक्रोटिक था उसका रप्चर हो गया। ओके, अब डी वाले डायग्राम में आओगे तो ये फिब्रिनस पेरिकार्डिटिस है। एलिफेंट वाले डायग्राम की तरफ आओगे तो यहाँ पर क्या होता है, इन्फार्क्ट की एक्सपांशन है और यहाँ पर वेंट्रिकुलर एन्यूरिज्म देखने को मिलेगा। Clear. And what is this disease? तो ये आपके हाइपरटेंसिव डिजीज़ है। ओके, अब हाइपरटेंसिव डिजीज़ के अंदर लाइक आपका ये वाला जो डिजीज़ है ना, ये वाला, what is this disease? तो ये आपका सिस्टमिक लेफ्ट साइडेड है, जबकि ये वाला जो बीटा वाला है ये आपका राइट साइडेड हाइपरटेंसिव डिजीज़, जिसको आप क्या बोलते हैं, कोर पल्म्यूनेल भी कहते होते हैं। देखो ना, ये वाली साइड हाइपरट्रॉफी हुई हुई है, ठीक है, ये आपका ओके। इसके बाद हम देख लेते हैं आगे मिक्सोमेटस डीजनरेशन, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, what is this? तो ये आपके रूमेटिक वाल्व की कोई ना कोई डिजीज आपको देखने को मिल रही है। क्लियर। तो ये आपका लाइक जो ये एक्यूट रूमेटिक वाल्वुलाइटिस है, उसके अंदर आपको small vegetation verrucae along the line of closure of valve leaflet यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। ठीक हो गया। तो पहले प्रीवियस एपिसोड हुई होगी रूमेटिक वाल्वुलाइटिस की, जिसकी वजह से फाइब्रस थिकनिंग और फ्यूजन ऑफ कॉर्डे टेंडिनी है, और ये माइक्रोस्कोपिक फीचर है, इसकी है एस्कोफ बॉडी की है, जो कि आपको एक्यूट रूमेटिक कार्डाइटिस में देखने को मिलती है, रूमेटिक फीवर में देखने को मिलती है। What is this diagram? तो इसके अंदर आप देखो ना कि यहाँ पे फ्यूज हुआ पड़ा है वाल्व भी, तो यहाँ पे माइट्रल स्टीनोसिस हुई पड़ी है। ठीक हो गया, माइट्रल स्टीनोसिस है। ओके, तो ये देख लेना। बाकी यहाँ पर चार टाइप की वेजिटेशन को एक्सप्लेन कर रहा है। लाइक जो आपका रूमेटिक हार्ट डिजीज है, इसके अंदर जो वेजिटेशन होती है ना वो स्मॉल होती है, वाटिक प्रोजेक्शन होती है, वेजिटेशन होती है along the line of closure of valve leaflet. ठीक है, इन्फेक्टिव एंडोकार्डिटिस में बड़ी बड़ी वेजिटेशन होती है, बल्कि फ्राइबल बल्कि वेजिटेशन होती है, जिसके अंदर फिब्रिन, इन्फ्लेमेटरी सेल बैक्टीरिया आपको देखने को मिलता है, एओर्टिक माइट्रल वाल्व को इन्वॉल्व करेगा। जबकि non bacterial thrombotic endocarditis embolization या इसको मैरेंटिक भी कहते हैं, इसके अंदर आपको small bland vegetation along the line of closure, जबकि यहाँ पर जो वेजिटेशन होती है स्मॉल टू मीडियम साइज होती है, वाल्व लीफलेट के दोनों साइडों पे देखने को मिलती होती है। क्लियर। तो ऑलमोस्ट ये डायग्राम आपको मैंने सारी ही दिखा दी है।
तो हार्ट के अंदर इतनी ही डायग्राम आपकी आती है। तो एम आई के अंदर हमने सब चीज़ें वगैरह डिस्कस कर लिया है। लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी इसको भी हमने देख लिया है। अब सिर्फ रूमेटिक फीवर वाला टॉपिक रह गया हमारा। ओके, तो रूमेटिक फीवर वाला और इसके अलावा इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस है, ये टॉपिक हमारा रह गया है जो कि इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, जो left sided heart left sided hypertensive heart disease को सिस्टमिक डिजीज भी कहते होती है। क्लियर। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं, आपका रूमेटिक फीवर है। तो रूमेटिक फीवर आपका टाइप टू हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन, इस डायग्राम को अच्छे तरीके से देख लेना, ये आपकी डायग्राम बहुत ज़्यादा काम आएगी, ठीक है। ओके, अच्छा, ये जो डायग्राम है ये आपकी इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस की है। यहाँ पे आपको लाइक यहाँ पे वेजिटेशन, यहाँ पे सेप्टिक एम्बोलाइजेशन वगैरह ये आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसको देख लेना। जबकि ये जो डायग्राम है नॉन बैक्टीरियल थ्रोम्बोटिक एंडोकार्डाइटिस है। यहाँ पे वन सेकेंड वेजिटेशन आपका along the line of closure of valve leaflet है, along the line of closure of valve leaflet है। तो इस डायग्राम को मेमोराइज कर लो, ठीक है। तो इसके अंदर क्या चीज़ पूछी जाएगी, लाइक रूमेटिक फीवर का आपसे मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड या आपसे कोई क्राइटेरिया पूछा जाएगा डायग्नोसिस के लिए, तो जोन्स क्राइटेरिया, एस जोन्स में आपने migratory polyarthritis, carditis, pancarditis, subcutaneous nodule या nodule, erythema marginatum, Sydenham chorea. Minor criteria में fever, arthralgia, elevated acute phase reactant है, प्रीवियस हिस्ट्री आपको देखने को मिलेगी, ईसीजी में पीआर इंटरवल बढ़ जाएगा। अगर हम माइक्रोस्कोपिक फीचर के बारे में बात करें तो इसमें जो पैथोग्नोमिक लीजन है एस्को बॉडी, एस्को बॉडी के अंदर आपको लाइक आपको क्या देखने को मिलता है, foci of fibrinoid necrosis surrounded by foci of T lymphocyte, plasma cell, plump activated macrophages. Okay, अब मैक्रोफेजेस के अंदर अबंडेंट साइटोप्लाज्म होता है, क्लियर, अबंडेंट साइटोप्लाज्म यानी साइटोप्लाज्म इसमें काफी ज्यादा होगा। तो इसको कैसे डिफाइन करोगे, central area of fibrinoid necrosis, okay, T lymphocyte, plasma cell macrophages जो कि मल्टी न्यूक्लिएटेड या निष्कु सेल होते हैं, निष्कु सेल प्लम्प एक्टिवेटेड मैक्रोफेजेस होते हैं, अबंडेंट साइटोप्लाज्म होता है, central round to white nucleus होता है, बाई न्यूक्लिएट होता है, chromatin central slender wavy ribbon बना देगा जिसको कैटरपिलर सेल कहते हैं। पैनकार्डाइटिस आपको देखने को मिलता है, आपको विरोके देखने को मिलेगा। विरोके क्या होते हैं, यहाँ पे vegetation overlying the necrotic foci along the line of closure of valve leaflet, ठीक है, वेजिटेशन होती है। ओके, मैकैलम प्लैक देखने को मिलेगा जो कि लेफ्ट सब एंडोकार्डियल लीजन आपको देखने को मिलती है, लेफ्ट सब एंडोकार्डियल थिकनिंग देखने को मिलती है, एग्जैकरबेटेड बाय रिगर्जिटेंट जेट जिसकी वजह से रेगुलर थिकनिंग होगी लेफ्ट एट्रिया में। जबकि क्रॉनिक रूमेटिक हार्ट डिजीज में लीफलेट की थिकनिंग आपको देखने को मिलती है। Number two commissural fusion and the shortening है और थिकनिंग और फ्यूजन ऑफ कॉर्डा टेंडिनी है। और लास्ट में आपने फिश माउथ स्टीनोसिस को कभी भी नहीं भूलना जो कि क्रॉनिक रूमेटिक हार्ट डिजीज के अंदर आपको देखने को मिलता होता है, फिश माउथ स्टीनोसिस। ऑलमोस्ट हमने पूरा टॉपिक कवर कर लिया है, क्लियर, रूमेटिक फीवर वाला। और इसका जो कॉजेटिव एजेंट आपका, वो कॉजेटिव एजेंट क्या होता है, वो ग्रुप है बीटा हेमोलिटिक स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस पायोजीन होता होता है। अब इसकी भी कौन सी प्रोटीन होती है, इसकी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से एम प्रोटीन होती है जो कि क्रॉस रिएक्ट कर जाती है। अब इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस वाले टॉपिक के अंदर आ जाते हैं। Infective endocarditis is a microbial infection of heart valve और म्यूरल एंडोकार्डियम, जिसकी वजह से वेजिटेशन बनेगी। वेजिटेशन क्या होती है, बल्कि होती है, फ्राइबल होती है, डिस्ट्रक्टिव लीजन होता है जिसमें फिब्रिन होता है, इन्फ्लेमेटरी सेल और बैक्टीरिया देखने को मिलती है। एओर्टिक और माइट्रल वाल्व को ज्यादा इन्वॉल्व करती होती है, लेकिन right sided heart valve affected होती है इंट्रावेनस ड्रग अब्यूजर के अंदर। और जो वेजिटेशन है वो मायोकार्डियम इरोड करेगी जिसकी वजह से रिंग एब्सेस होती है, वेजिटेशन एम्बोलाइजेशन करती होती है जिसकी वजह से आपको सेप्टिक इन्फार्क्शन, माइकोटिक एन्यूरिज्म, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस देखने को मिलेगा, जबकि सब एक्यूट के अंदर granulation tissue at the bases आपको देखने को मिलता होता है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको डायग्नोज करने के लिए आपने इसको दो में डिवाइड करना है, पैथोलॉजिकल और इसके अलावा आपका आ जाएगा क्लिनिकल, ठीक है। इसको मॉडिफाइड ड्यूस क्राइटेरिया कहते हैं। इसके अंदर पैथोलॉजिकल या क्लिनिकल, अगर क्लिनिकल क्राइटेरिया को यूज़ करना तो आपको दो मेजर या एक मेजर या तीन माइनर या फिर आपको पांच माइनर क्राइटेरिया आपको चाहिए होते हैं डेफिनेटिव डायग्नोसिस के अंदर। पहले पैथोलॉजिकल है, पैथोलॉजिकल में हम आ जाएगा हम एम से माइक्रोबायोलॉजिकल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कि आप डिमॉन्स्ट्रेट करोगे कल्चर से या हिस्टोलॉजिकल एग्जामिनेशन से होना वेजिटेशन, जबकि हिस्टोलॉजिकल कंफर्मेशन करोगे एक्टिव एंडोकार्डाइटिस की, ठीक है। अब इसके बाद क्लिनिकल क्राइटेरिया मेजर, मेजर का निमोनिक होता है BEN, like blood culture, echocardiographic identification और न्यू वाल्वुलर रिगर्जिटेशन। और माइनर के अंदर आपका निमोनिक है पी फाइव है, तो पी से आपका प्री डिस्पोजिंग हार्ट लीजन और इंट्रावीनस ड्रग यूज अब्यूजर। तो इंट्रावीनस, अच्छा यहाँ जो प्री डिस्पोजिंग हार्ट लीजन होती है ना वो कौन कौन सी होती है, लाइक यहाँ पर लिखा होगा प्री डिस्पोजिंग हार्ट लीजन जो कि करवाती है, लाइक आपका प्रीवियस वाल्वुलर डैमेज आपको देखने को मिल सकता है, या कोई बाइकस्पिड कंजेनिटल हार्ट डिजीज या प्रोस्थेटिक वाल्व अगर अटैच करवाई गया, ठीक है। एफ से क्या होगा, एफ से आपका लाइक फीवर है, ओके। आई से आपका इम्यूनोलॉजिकल फिनोमिना जिसमें glomerulonephritis, Osler node, Roth spot, rheumatoid factor देखने को मिलता है, okay. V for vascular lesion जिसमें arterial emboli, septic pulmonary infarction, mycotic aneurysm, intracranial haemorrhage, conjunctival haemorrhage, Janeway lesion. और लास्ट में ई से क्या होगा, evidence of micro organism, microbiological evidence, okay. तो ऑलमोस्ट हमारा पूरा टॉपिक कवर हो चुका है।